हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार। आज हम बात करने वाले हैं शीत पित्त के बारे में, जो कि ज़्यादातर ज़्यादातर सर्दियों में होता है। गर्मियों में भी हो सकता है, लेकिन ये ज़्यादातर सर्दियों में होता है। गर्मियों में तब होता है, आप अचानक से एकदम ठंडा पानी पी लेते हैं, आप एकदम से फ्रिज का निकला ठंडा दूध पी लेते हैं, एकदम से बहुत ठंडी चीज़ें खा लेते हैं, तो इसको बोलते हैं शीतपित्त। ये होता क्या है, एकदम से आपके शरीर में जो है दंदोरे टाइप पड़ जाते हैं। एकदम से आपके शरीर में अगर आप इचिंग करते हो तो स्किन ऊपर की ओर आ जाती है और बहुत मोटे मोटे, जैसे आप पिक्चर्स में देख रहे हैं उस तरीके से रेडनेस हो जाती है, खुजली बहुत होती है, जलन होती है, ऐसा लगता है कुछ अंदर से चुभ रहा है और बेचैनी सी लग जाती है, इंसान बहुत बेचैन हो जाता है। इसको बोलते हैं शीत पित्त। इसे दाने की फॉर्म में भी निकलता है, अंदर से एकदम से ये उछाल लेके इसके भीतर कुछ ममाद, कुछ पानी टाइप का भर जाता है और बाहरी उभार सा ले लेती है स्किन हमारी, और बहुत इचिंग, बहुत खुजली होती है, बहुत जलन होती है। इसकी एक सिंपल सी दो मैं आपको रेमेडी बताऊंगी, होम रेमेडी, और इसको आप अगर करते हैं तो आपको इंस्टेंट रिलीफ मिल जाता है। तकरीबन दो से तीन मिनट के भीतर वो जो स्किन दफड़ी हुई है, पाँच दस मिनट के भीतर भीतर, दस पंद्रह मिनट के भीतर भीतर वो स्किन जो है नॉर्मल हो जाती है। आपने क्या करना है, आपने पचास ग्राम गुड़ लेना है और आपने बीस पच्चीस ग्राम अजवाइन लेनी है। अजवाइन को अच्छे से पीस लें और पचास ग्राम गुड़ के अंदर मिला करके इसकी छोटी छोटी गोलियां बना लें। इन गोलियों की जो क्वांटिटी है तकरीबन पंद्रह सोलह बनेगी। ये आप सुबह शाम सुबह शाम एक एक गोली खाएं, इससे शीत पित्त है, इसमें काफ़ी आपको आराम मिलेगा। दूसरा, अगर आप इंस्टेंट रिलीफ चाहते हो कि ये जो स्किन एकदम से स्मूथ हो जाए, तो नारियल के तेल में कपूर को पीस करके पेस्ट मिला लें और उसको ये दफड़ी हुई स्किन पे लगा लें, आपको इंस्टेंट आराम मिलता है। तीसरा जो एक रेमेडी और भी है, आपने दो चम्मच तीन चम्मच बूरा लेनी है, टीस्पून जिसमें हम खाते हैं, उसको देसी घी में भून कर बूरा को उसमें एक डेढ़ चम्मच देसी घी मिला लिए और चार काली मिर्च कूट करके उसमें मिला लें। चार पांच दाने काली मिर्च के कूट करके दो डेढ़ दो चम्मच घी में आप तीन चार चम्मच बूरा मिला लें और उसमें चार पांच दाने काली मिर्च के कूट करके मिला लें। इसे भी खाने से इंस्टेंट जो है आराम मिलता है और जो शीत पित्त है एकदम से दब जाती है। ये बहुत ही कहने में आसान सा रोग है, पर जिसको होता है वो बिल्कुल बेचैन हो जाता है जब ये होता है। और ये तीनों ही रेमेडी बहुत कारगर है, इसमें करें इसको, काफ़ी रिलैक्स आपको फील होगा। और एक इसका सिट्राजिन नाम की एक टैबलेट आती है, वो भी अगर आप ले लेते हैं, वो आप डॉक्टर की सलाह से लें, क्योंकि मेडिसिन आप अपने डॉक्टर की सलाह से लें, क्या पता किसको क्या प्रॉब्लम है। जो घरेलू चीज़ें होती हैं वो हमारी रसोई की चीज़ से जुड़ी हुई चीज़ें होती हैं, वो कोई नुकसान नहीं करती। बाहर की चीज़ें आप डॉक्टर से कंसल्ट करके ही लें। Thank for watching and listening my videos.